हिंदू धर्म में पीपल के पेड़ को बहुत महत्व दिया गया है। माना जाता है कि पीपल की पूजा करने से कई तरह के कष्टों से, दुखों से हमें छुटकारा मिल जाता है। यहाँ तक कि ये भी माना जाता है कि पीपल की पूजा करने से, पीपल की परिक्रमा करने से पितृदोष तक दूर हो जाता है। क्या ये पेड़ सचमुच इतना ज्यादा शुभकारी, शुभदायक, लाभकारी होता है? फिर भी ऐसा माना जाता है कि घर में पीपल का पेड़ उगाए तो वो अशुभ होता है। वहीं ऐसा भी माना जाता है कि घर में पीपल का पेड़ अगर उगाए तो वो घर में नकारात्मक यानी कि नेगेटिव एनर्जी का संचार करता है। इसी वजह से अगर घर में, घर के आसपास या घर के गार्डन में, बैल्कनी में या कई बार घर की दीवारों के बीच से जब पीपल का पौधा उगाता है तो हमें समझ में नहीं आता कि हम क्या करें। तो आइए जानते हैं कि क्या होती है इसकी वजह जिसकी वजह से बार-बार हमारे घर में पीपल का पौधा उगाता है और अगर हमारे साथ बार-बार ऐसा हो रहा है तो हमें क्या करना चाहिए। घर में पीपल का पेड़ उग जाए तो हम उसकी वजह जानना चाहते हैं कि बार-बार हमारे घर में पीपल का पेड़ क्यों उग रहा है। अगर घर में साउथ की डायरेक्शन में या ईशान कोण में प्रॉब्लम होती है तब बहुत ज़्यादा पीपल का पौधा उगता है। ऐसा बहुत बार देखा जाता है कि जहाँ पर साउथ की डायरेक्शन में प्रॉब्लम होती है वहाँ बार-बार साउथ डायरेक्शन में ही पीपल का पौधा उगता रहता है और ज़्यादातर साउथ ईस्ट डायरेक्शन में पीपल का पौधा उगाता है। आजकल तो फ्लैट्स पे रहने वाले लोगों को भी ये परेशानी होने लगी है। दीवारों के क्रैक्स में से नाली के पास पीपल का पौधा उगने लगता है। तो होता क्या है कि इसकी वजह है कि अगर घर में मंदिर ठीक जगह पर ना बना हो या घर के टॉयलेट्स ठीक जगह पर नहीं बने हो तो बहुत बार पीपल का पौधा कहीं से भी और ज़्यादातर दक्षिण या ईशान कोण में उगाता है। अगर घर में वाइट कलर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया गया हो या घर की बाहरी दीवारों को बहुत ज़्यादा एक ही कलर से कलर किया गया हो तो भी पीपल का पौधा उगाता है। अगर घर के नॉर्थ ईस्ट कोने पे यानी कि ईशान कोण पे बार-बार पीपल का पेड़ उग जाता है तो उसकी वजह से आपका भाग्य निर्बल होता है। वहीं अगर पीपल का पौधा दक्षिण की तरफ से उग जाता है तो आपके घर में दुर्घटनाएं होने लगती हैं, लोगों को चोट लगने लगती है। वहीं अगर पीपल का पेड़ पश्चिम दिशा में उग जाए तो आपके घर में पैसों की आर्थिक तंगी होने लगती है। पीपल के पेड़ को पूजनीय माना जाता है। यहाँ तक कि पीपल की पूजा करना, पीपल पे रोज जल चढ़ाना बहुत ही शुभ माना जाता है। फिर भी ऐसी मान्यता है, शास्त्रों में, पुराणों में ऐसा बताया गया है कि घर में पीपल का पेड़ होना अशुभ होता है। तो आइए जानते हैं कि अगर आपके घर में पीपल का पेड़ है और अगर बार-बार उग आता है तो आपको क्या करना चाहिए। तो अगर बार-बार आपके घर में पीपल का पेड़ उग आता है या कोई छोटा सा पीपल का पौधा आपके घर के आसपास, नाली के पास या घर की दीवारों के क्रैक में से उगाया है तो उसे बिल्कुल भी जलाना या काटना नहीं चाहिए या उखाड़ कर फेंकना तो बिल्कुल भी नहीं चाहिए। तो आपको करना क्या है कि आपके पीपल, आपको पीपल के पेड़ की कम से कम 45 दिनों तक 45 दिनों तक पूजा करनी है, उस पर दूध चढ़ाना है और उसके बाद उसे जड़ सहित उखाड़ कर किसी मंदिर में या अपने घर से दूर किसी खुले मैदान में लगा दें, जहां पे वो अच्छे से बड़ा हो सके। वहीं ऐसी भी मान्यता है कि घर के ऊपर अगर पीपल की छाया पड़ती है तो लोगों की तरक्की रुक जाती है। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि अपने घर के आसपास जो भी पीपल का पेड़ है उसे आप पूजा करके हटवा सकते हैं। याद रखें कि पीपल के पेड़ को बिल्कुल भी बिना पूजा करें ना हटाएं या एक जगह से हटाकर दूसरी जगह ना लगाएं। इससे पितृ दोष भी लगता है और आपके पितरों को कष्ट भी होता है। पीपल का पौधा अगर छोटा सा है और अगर आपके घर के आसपास या आपके घर में उगाया है तो आप उसे निकाल कर गमले में लगाकर किसी मंदिर में या किसी सुरक्षित स्थान पर रख सकते हैं। वहीं अगर पीपल का पेड़ काफी बड़ा हो गया है और आप उसे जड़ से निकाल कर हटाना मुमकिन नहीं है तो आप उससे पीपल प्रदक्षिणा व्रत रखकर उसके बाद ही उस पेड़ को कटाएं या हटवाएं, क्योंकि पीपल के पेड़ में ब्रह्मा, विष्णु और महेश का वास माना गया है। ऐसा माना जाता है कि पीपल के पेड़ के हर पत्ते पे देवी देवताओं का वास होता है, तो उसे बिना पूजा या व्रत के अपने घर से हटवाने पे आपको कई तरह के दोष लग सकते हैं। इसलिए पीपल के पेड़ को ऐसे ही बिल्कुल भी ना हटाएं। पीपल के पेड़ का बहुत बड़ा महत्व हमारे पुराणों में बताया गया है। पीपल की पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है, लेकिन पीपल का पेड़ घर में होना अच्छा नहीं माना जाता। वहीं अगर वैज्ञानिकों की माने तो पीपल का पौधा हमें बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन देता है। इसे एक बहुत ज़्यादा ऑक्सीजन देने वाला पेड़ माना जाता है, लेकिन दिन में दो घंटे के लिए ये बहुत ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड भी देता है, जो कि हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज़्यादा हानिकारक होता है। शायद इसीलिए शास्त्रों में, पुराणों में भी यही बताया गया है कि पीपल के पौधे के, के पास सुबह या दोपहर के वक्त ही जाना चाहिए, शाम या रात के समय बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। तो अगर आपके घर में भी पीपल का पौधा उगाया है तो इसे बिल्कुल इसी तरह से हटाएं। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा।